Hello friends, I am Aarav. I am going to tell you about cells. So let's start. Cells के बहुत एडवांटेजेस होती हैं जिनकी वजह से वो यूज़फुल होती हैं। तो फ़र्स्ट एडवांटेज है electric cell are light weight so they are portable मतलब वो एक जगह से दूसरी जगह हम आराम से ले जा सकते हैं उनको। They produce a very small amount of electricity so they are perfectly safe and one can handle them handle them without receiving electricity shocks वो सेफ़ होते हैं, इतने सेफ़ होते हैं कि बच्चे उनको खिलौने में लगा के खेल भी लेते हैं। They are not very costly they do not contain any liquid chemical that can be spilled they supply a steady electric current वो एक लगातार इलेक्ट्रिक सप्लाई भेजते हैं। अब सेल का स्ट्रक्चर सेल का स्ट्रक्चर है कि जो जहाँ से भी लीकेज हो सकती है, वहाँ पे इंसुलेशन होती है। इंसुलेशन मतलब सील सीलिंग हो जाती है। और बिल्कुल बीच में कार्बन रॉड होती है जो एक साइड से स्टिक होती है। और ऊपर से उसका हेड की तरह एक ब्रास कैप होती है और वो कैप प्लस वी टर्मिनल की तरह काम करती है। और उसका जो कंटेनर का बेस होता है नीचे, जो जिंक का होता है, और जो पूरी के पूरी कंटेनर का जो बॉक्स होता है मतलब कंटेनर होता है, वो जिंक का होता है और उसका बेस होता है, वो भी जिंक का होता है, जो माइनस वी टर्मिनल मतलब नेगेटिव टर्मिनल की तरह काम करता है और जो ब्रास कैप वो पॉजिटिव टर्मिनल के लिए काम करती है। और और जो कार्बन रॉड होती है उसके चारों तरफ़ powder manganese dioxide and powder charcoal होता है। और जो रेस्ट ऑफ़ द एरिया वहाँ पे paste of N H four C I मतलब पेस्ट ऑफ़ अमोनियम क्लोराइड और जिसकी इलेक्ट्रोलाइट होती है, वो पूरी की पूरी पेस्ट की होती है मतलब हर जगह पेस्ट होता है, कहीं भी लिक्विड नहीं होता। अब types of cell three types of cell होते हैं प्राइमरी सेकेंडरी ड्राई तो a dry cell is a type of electric cell in which the electrolyte is in the form of a paste preventing leakage. मतलब ड्राई सेल एक टाइप ऑफ़ इलेक्ट्रिक सेल होता है जो, जिसमें जो इलेक्ट्रोलाइट होती है वो पेस्ट की फॉर्म में होती है, मैंने आपको बता दिया, और वो पेस्ट की फॉर्म में होती है तो क्या काम करती है? लीकेज नहीं होने देती। A common form of dry cell is zinc carbon cell एक common form of dry cell है zinc carbon cell and gives 1.5 volts of electricity वो 1.5 वोल्ट्स ऑफ़ इलेक्ट्रिसिटी देता है मतलब सप्लाई करता है। If you like this video then share and subscribe and encourage me.